हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आज आपके लिए एक ज़बरदस्त और मज़ेदार क्लास लेकर आया हूँ। आज की क्लास जो संबंधित होने वाली है आपसे, ये किससे रिलेटेड होने वाली है? ये है आज के त्रिकोणमिति टॉपिक से, Trigonometry जिसे आप बोलते हो, और ये इसकी बेसिक क्लास होने वाली है। ये क्लास इतनी मज़ेदार होगी दोस्तों, आज तक जिसने त्रिकोणमिति ना भी सीखी हो ना, तो यहाँ से अगर वो सीखने की कोशिश करता है, ऐसा नहीं कि दोस्तों जिसकी इच्छा ही नहीं है ज़बरदस्ती मैं उसे करा दूँ, ऐसा तो हो नहीं सकता, नामुमकिन है। बट अगर उसकी इच्छा है, वो सीखना चाहता है दोस्तों, तो आप यहाँ से वो अच्छी तरीके से सीख सकता है। तो इसलिए दोस्तों अगर आपका कोई फ्रेंड या आपके कोई दोस्त है तो ज़रूर जिसे त्रिकोणमिति से डर लगता है, वो कुछ चाहता है तो इच्छा तो बहुत है उनकी सीखने की, बट उन्हें किसी वजह से डर लगता है, तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप उन सब दोस्तों को ये क्लास शेयर कीजिए, ठीक है ना। तो, तो दोस्तों आज की क्लास बिल्कुल बेसिक स्तर से होगी, जितना भी जा यानी कहने का मतलब है जीरो लेवल से स्टार्ट होगी आज की ये त्रिकोणमिति की क्लास, ठीक है ना। जिससे भी, जिस भी दोस्त को, फ्रेंड को कोई भी प्रॉब्लम है तो वो ठीक है, अगर क्लास में कोई भी प्रॉब्लम हुई तो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, ठीक है। जो भी आपका कमेंट होगा वो पढ़ लिया जाएगा और आपकी समस्या का ज़रूर समाधान किया जाएगा। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं दोस्तों आज की अपनी इस क्लास की, आज के विचार के साथ। तो आज का विचार क्या है? किसी भी परेशानी का सामना करने के लिए पहला कदम यही है कि आप उसे उसी रूप में स्वीकार करें। तो ये बहुत ही अच्छी बात कही गई है आप, आपके लिए कि सबसे पहली बात तो यही है कि जिस, जिस तरह की प्रॉब्लम होगी उसी के अकॉर्डिंग आपको काम करना होगा। अदरवाइज आप उसके अकॉर्डिंग काम नहीं करोगे, उसे उसी रूप में नहीं स्वीकार करोगे तो कुछ भी सोल्यूशन आपका नहीं निकलेगा और नहीं आप फिर कुछ कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों सिर्फ मात्र उसके, यानी कहने का मतलब कुछ लोग बात कह भी देते कि उसने इतनी मेहनत की फिर भी उसका कुछ नहीं हो पाया। इसकी खास वजह सिर्फ मात्र एक है, मात्र एक वजह है दोस्तों कि उसने ना जो भी था आदमी, उसने इस जो भी उसकी समस्या थी उसे उसी रूप में स्वीकार नहीं किया, तब जाके कोई फेलियर बनता है दोस्तों। फेलियर होने के अदरवाइज यहाँ पे कोई वजह नहीं है, ठीक है। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस बात पर ध्यान दीजिए, जैसी समस्या है उसी के अकॉर्डिंग काम कीजिए, ठीक है, उसी रूप में उसे स्वीकार कीजिए, तब जाके ही आप उस पर विजय पा पाओगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को। तो त्रिकोणमिति है, जैसा कि मैं बता दूं आपको, यहाँ पर चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति, ठीक है ना, ये रहा चैप्टर का नाम। तो त्रिकोणमिति अगर चैप्टर का नाम हुआ तो अब आपको इसे ठीक है Trigonometry बोलते हो आप। तो यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो Trigonometry है क्या, तो इसके अंदर होता क्या है और क्या-क्या हम यहाँ पर कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर Trigonometry की बात की जाए तो ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर आप, ठीक है ना, जिसके अंदर सिर्फ ज़्यादातर जो बात होगी आपकी डायगोनल से संबंधित होगी, मतलब कि व्यास, सॉरी व्यास तो सही शब्द नहीं है, वो तो डायमीटर होता है, यहाँ पे विकर्ण से संबंधित रहेगी। मतलब ज़्यादातर अगर सपोज कीजिए हमारे पास ये ट्रायंगल है एक, ठीक है ना, हमारे पास ये एक ट्रायंगल है और ये ट्रायंगल कितना है, राइट एंगल। तो हमें पता, हम पता कर सकते हैं ये यहाँ से कितना दूर होगा, यहाँ से कितनी दूर और यहाँ से कितनी दूर है, ठीक है ना। बट हमें लेना क्या होगा यहाँ पे एंगल। तो अब सबसे पहली बात तो यही है, ये आपको समझना होगा। और सबसे अगर स्टार्टिंग में और भी देख लिया जाए तो कोण के थ्रू होता क्या है बेसिक, ठीक है ना, ये रियल में भी है दोस्तों। अगर एक डिग्री सेल्सियस की आप बात करते हो तो एक डिग्री सेल्सियस के अंदर 111 किलोमीटर की डिस्टेंस होती है जो लगभग में है, ठीक है ना, 111 पॉइंट समथिंग में जाए चली जाएगी। लेकिन याद रखना यह है कि एक डिग्री के अंदर 111 किलोमीटर की डिस्टेंस होती है। ये अब तक आपको किसी टीचर ने नहीं बताया होगा, ऐसी मेरी गारंटी है दोस्तों, ठीक है ना। और एक डिग्री अगर सेल्सियस देख लिया जाए तो क्या होता है, एक डिग्री होता है दोस्तों गोरे, मतलब कि गोरे। अब आप बोलोगे सर बता क्या रहे हो आप, ये मैं समझाता हूँ। अगर अर्थ की बात की जाए, अर्थ पे आप किसी भी हिसाब से सपोज करो कि आप क्या डिवाइड करते हो उसे, ये डिवाइड कर दिया हमने अर्थ, और डिवाइड करने के बाद कुछ इस हिसाब से डिवाइड की गई है अर्थ। ये, ये लीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर अगर अर्थ की बात की जाए तो इस हिसाब से अर्थ आपकी डिवाइड है। तो अगर ये इस बात को आप एक्सेप्ट करते हो तो ये क्या है, तो याद रखना दो देशांतरों के बीच की दूरी ये, ये रही, ठीक है ना। अर्थ को अगर डिवाइड करोगे तो इसे आप गोरे बोलते हो, क्या बोलते हो, गोरे। अरे एक गोरे बराबर कितना होता है, एक पॉइंट एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन दो किलोमीटर, ठीक है। या फिर यहीं से आप बोल दोगे एक डिग्री, एक डिग्री बराबर कितना होगा, 111 किलोमीटर, ठीक है ना। ऐसा शॉर्ट में हम याद कर लेते हैं। तो मेरे ख्याल से ये बात आपको समझ आई होगी, तो ठीक है। अब यहाँ पर और समझते हैं थोड़ा सा। तो सबसे पहले अगर देख लिया जाए तो हमने चार अलग-अलग माप के वर्ग लिए, चार अलग-अलग माप के वर्ग लिए, ठीक है ना। और इन खास वर्ग को, एक मिनट दोस्तों, चार अलग-अलग माप के हमने क्या लिए थे, ठीक है ना। इन सभी वर्ग को हमने मिला दिया, सॉरी ये किसी हिसाब से दोस्तों सही मुझे ये चाहिए टिल थोड़ा सा घूमने के बाद, ठीक है ना। मैं चाहता हूँ कि ये कुछ इस हिसाब से बने, ये हर डायरेक्शन में सेम ही बने। तो कहने का मतलब ये हुआ, अगर आप इसे मिला दो और इस पर भी एक वर्ग बनाओ, यहाँ पे, यहाँ पर भी एक वर्ग बनाया जाए, तो अगर एक वर्ग की दो सब अलग-अलग विमाओं के वर्ग बनाए जाए, यहाँ पर कंडीशन क्या होगी कि जितना ये होगा तो इन दोनों का स्क्वायर करने के बाद इस वर्ग की वैल्यू आपको मिलेगी। ये आपको याद रखना, ठीक है ना। क्या मिल सक, कब मिल सकती है वैल्यू आपको, अगर इन सब का स्क्वायर। तो यहीं से जो बेसिक कॉन्सेप्ट है यहीं से ही ईजाद हुआ था पाइथागोरस थ्योरम। क्या आपके दिमाग में अब अब से पहले बहुत बार हुई होगी कि पाइथागोरस जो है इस प्रमेय की ईजाद कहाँ से, कब इसकी यानी खोज हुई। तो पाइथागोरस थ्योरम का अगर देख लिया जाए इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई थी, तो उसकी उत्पत्ति होने की वजह थी ये, ठीक है ना। इनमें से कौन सी वजह, अगर ये दो तीन अलग-अलग विमा के वर्ग को इस प्रकार रखा जाए तो जो त्रिभुज बनता है वो त्रिभुज आपका क्या कहलाता है, समकोण त्रिभुज।
ठीक है ना, क्योंकि यहाँ 90 डिग्री का एंगल बनना तो ये ट्रायंगल कहलाएगा आपका समकोण त्रिभुज, ठीक है ना। और कुछ मेरे सीबीएसई वाले दोस्त हैं, सीबीएसई वाले, उन्हें बोल दोगे राइट एंगल। क्या बोल दोगे आप? राइट एंगल बनाए, ठीक है। तो यहाँ से पाइथागोरस थ्योरम निकली थी दोस्तों, और पाइथागोरस थ्योरम के मे-, मेरे ख्याल से आप सभी जानते होंगे क्या थी पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या थी पाइथागोरस थ्योरम? वो थी कर्ण के स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, कर्ण के स्क्वायर बराबर क्या था दोस्तों, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है ना। कर्ण के स्क्वायर बराबर क्या था, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम आपको है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं तो बस ठीक है। तो अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये आपको समझना था, कर्ण के स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो अब चलते हैं थोड़ा सा और समझते हैं इस बारे में। तो दोस्तों अब यहाँ पर हमने एक अलग से कॉन्सेप्ट को बात सीखने की कोशिश की। तो सबसे पहले थोड़ा सा और देखना है आपको <coughs> क्या देखना है। सपोज करो कि ये वर्थ है और आपने यहाँ पर रेडियस मिला दिया और ये रेडियस मिलाया, तो ये एक एरिया बना, ठीक है ना। ये जो एरिया, इस एरिया को त्रिज्याखंड बोलोगे आप। क्या बोला जाएगा ये? त्रिज्याखंड। अगर ये त्रिज्याखंड है तो यहाँ पर जो बचा हुआ यानी ये जो एरिया, सॉरी ये वाला देखिए जिस पर हम मैं टिक कर रहा हूँ, ठीक है ना, ये जो एरिया बचा, तो ये एरिया कैसा है, इस एरिया की अगर बात की जाए ये सिर्फ ये, तो ये कहलाता है दोस्तों आपका चाप। क्या कहलाता है? चाप। और यहाँ पे कोण कितना बना हुआ? थीटा। तो और ये क्या है? त्रिज्या, ठीक है ना, ये क्या है? त्रिज्या। तो यहीं से ही एक फॉर्मूला ईजाद हुआ था जिस फॉर्मूला का आप यूज करते हो। कौन सा था वो फॉर्मूला? वो था, ठीक है ना, अगर याद है तो बताइए दोस्तों, जिसके भी याद है कमेंट क्या कर सकता है दोस्त, ठीक है। किसी के याद नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलिए मैं बता देता हूँ। तो कोण बराबर था, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ठीक है ना, चाप बटे त्रिज्या। तो ये याद रखना है आपको। तो कोण बराबर क्या था? चाप बटे त्रिज्या, ठीक है ना। तो ये हमें याद रखना था और अच्छे से याद रखना, इसका मतलब ये नहीं कि याद करने के लिए बोल दे, अच्छे से दोस्तों। तो यहीं पे ही अगर बात की जाए तो यहीं पे कैलकुलेशन के लिए हमें कुछ बातें ध्यान रखनी होगी। क्या? एक तो याद रखना कि, ठीक है ना, क्या याद रखना है? याद ये रखना है कि सपोज आपके पास कोई भी ट्रायंगल हो, ठीक है ना। आपके पास कोई भी ट्रायंगल है ये, और हो कैसा, राइट एंगल, ठीक है ना। अगर ये राइट एंगल है तो, तो मतलब एंगल कितने का बना, ये बना 90 डिग्री का। कितने का बना, ये बना 90 डिग्री का एंगल। एंगल कितने का बना, 90 का। तो एक अच्छी सी बात क्या है, अच्छी बात ये है अगर ये 90 एंगल है तो एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होगा। एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा, 180, सॉरी तीनों कोणों का योग। तो जाहिर सी बात ये 30 60 भी हो सकता है, देखो ऐड करके अभी, या फिर इस तरह से भी हो सकता है, ये आपका ये 45 और ये भी 45, ठीक है, इस तरीके से भी हो सकता है, और भी हो सकता है, लेकिन बस यह है कि इनका सम जो है योग क्या होना चाहिए, तीनों एंगल का जोड़ने के बाद 180 बनना चाहिए, ठीक है ना। कितना बनना चाहिए, 180। तो चाहे किसी भी डायरेक्शन में याद रखना, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है, 180। ये बात आपको याद रखनी होगी। अच्छा एक बात और है, यहीं से ही एक कॉन्सेप्ट निकला दोस्तों, जिसे बोलते हो आप रेडियन। क्या बोलते हो? तो दोस्तों हमें पढ़ना था रेडियन क्या होता है। जस्ट वेट, <clears throat> ये पढ़ना था रेडियन, ठीक है ना। अब रेडियन के बारे में एक बताऊं, वैसे तो आप देखते भी हो बहुत सारे टीचर यहाँ पर हैं, सिर्फ खड़े हो जाते हैं, उन्हें पता भी नहीं होगा कि हमारी सारी कैलकुलेशन दोस्तों रेडियन के अंदर होती है। अब आधे दो बंदे हैं बस उन्हें नाम नाम का पता होगा कि रेडियन कुछ होता है, अदरवाइज ये मालूम नहीं होता रियल में होता क्या है, क्या सारी कैलकुलेशन रेडियन में क्यों करते हैं हम, कैसी रेडियन में है। तो ये दोस्तों बहुत ही कम टीचर को पता होगा यहाँ पे। तो रेडियन के अंदर सारी कैलकुलेशन होने की वजह ये है दोस्तों कि जिससे कोई त्रुटि ना रह सके हमारी कोई भी कैलकुलेशन में, ठीक है ना, कोई भी एरर ना हो, उसे अच्छा से अच्छा किया जा सके। तो खैर इसीलिए आज की जो कैलकुलेशन है मैं कुछ थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। यहाँ पे हम रेडियन, और सबसे पहले तो आप, आप सीखोगे रेडियन होता क्या है, ठीक है ना। रेडियन तब होगा जब पाई की वैल्यू आप बाईस बटे सात यूज करते हो, ठीक है ना। जहाँ पे पाई की वैल्यू बाईस बटे सात यूज हो तो वहाँ पे वैल्यू क्या होगी रेडियन में, ठीक है। अगर आप पाई की वैल्यू 180 यूज करते हो तो ये रहेगा आपका सारा मान अंश में, किसके अंदर रहेगा ये, अंश या डिग्री, ठीक है ना।
तो याद रखना है कुछ बातें यहाँ पे, है ना। तो चलिए मैं समझाता हूँ आपको। अच्छा देखिए, अभी जो हम यहाँ पर समझ रहे हैं, यहाँ पर ये है सॉरी डिग्री, डिग्री टू रेडियन, ठीक है। तो कन्वर्ट करते हैं डिग्री टू रेडियन। तो कैसे करोगे डिग्री टू रेडियन? जैसे थर्टी डिग्री आपको दिया गया है, करना क्या है आपको, पाई आना चाहिए आपका आंसर में, पाई अपॉन वन एट्टी। तो ज़्यादातर टीचर बस इतना बताते हैं, अदरवाइज में इसकी एक्चुअल में वैल्यू क्या है वो बहुत ही कम टीचर को पता है। इसकी एक्चुअल में वैल्यू होगी कितनी दोस्तों, पाई की वैल्यू होगी बाईस बटे सात और यहाँ का अपॉन में फोर्टी टू। इससे डिवाइड करने के बाद मिलेगी रियल वैल्यू, समझे ना। तो किसी भी वैल्यू को अगर डिग्री में कन्वर्ट करना है तो इतना, तो ये आपको अच्छे से याद आना चाहिए, ठीक है ना। तो इसी तरीके से ध्यान दीजिए, यहाँ पे सपोज फोर्टी फाइव है तो क्या करना आपको, पाई बाई एटीन, तो ये हो गया कितना फोर, तो पाई बाई फोर आप इसे लिखा करेंगे। इस तरह से आप रेडियन में कन्वर्ट करते हो। मेरे ख्याल से ये बात आपको सारी समझ आई होगी। अगर ये सारी बातें समझ आई है तो इन्हें अच्छे से कहीं पर नोट कर लेना है आपको, ठीक है ना। क्या कर लेना है, अच्छे से नोट कर लेना है, तो ठीक है। अब एक और दिखा देता हूँ मैं, जैसे pi by sorry ninety degree, तो नाइन्टी डिग्री को अगर आप कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो पाई बाई कितना लिखना होगा आपको, वन एट्टी, तो इसे क्या लिख दोगे, पाई बाई टू, है ना। सपोज क्या लिखना है, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी को पाई बाई वन इससे मल्टीप्लाई करनी होगी, ये टू बाई थ्री, तो टू पाई बाई थ्री, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको करना है ये। तो मेरे ख्याल से बात आई है आपको समझ में, ठीक है। तो अब है जो कॉन्सेप्ट आपका यूज करने जा रहे हैं, यहाँ पे है रेडियन टू डिग्री, ठीक है ना। अब कन्वर्ट करेंगे आप रेडियन टू डिग्री में, तो किस तरीके से कन्वर्ट करना है ये हम देखते हैं। तो चलिए देखिए, इस बार करना क्या है, बस जस्ट अपोजिट करना है। अपोजिट कैसे, जैसे कि पाई बाई फोर आपको दिया गया, अगर आपको अच्छे से याद है कि जो ये आंसर होते हैं हमारे कभी भी पाई में, पाई के अंदर नहीं होते, ठीक है ना, जो भी आंसर होते हैं। तो डिग्री वाले तुमने देखा हो एंगल कितने का बना हुआ, साइन थर्टी, ठीक है ना, साइन फोर्टी फाइव, तो जो भी है उसके अंदर बस आपकी वो वैल्यू डिग्री के अंदर होगी। तो उसे कैलकुलेट करने के लिए करना क्या होगा आपको, यहाँ पर 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई, पाई से पाई कैंसिल, ये हुआ 45 डिग्री का, ठीक है ना। सपोज करोगे पाई बाई थ्री लिखा हुआ तो क्या करना पड़ेगा आपको, 180 अपॉन कितना पाई, तो पाई से पाई कैंसिल, ये हो गया कितना 60 डिग्री। तो यहाँ पर ये रहा, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, ठीक। तो ये रहा आपका, इस तरह से आप डिग्री में कन्वर्ट करना मेरे ख्याल से पूरी तरह से सीख चुके होंगे। तो अभी ये बात सीख क्यों रहे, त्रिकोणमिति सर होना चाहिए तो साइन वगैरह की वैल्यू का यूज, ये वजह यह है कि दोस्तों इसके कुछ बेसिक क्वेश्चन भी बनेंगे। जो बेसिक क्वेश्चन बनने वाले हैं उन बेसिक क्वेश्चन को अगर आप सोल्व करना सीखोगे तो ये पहले ज़रूरी रहेगी फर्स्ट कंडीशन आपकी, ठीक है ना। अगर ये ठीक नहीं है तो दोस्तों संभावना नहीं होगी कुछ भी। तो चलिए, तो मेरे ख्याल से अगर ये बात समझ में आई तो अब और समझते हैं। तो एक तो ये पता लगा आपको, एक छोटा सा टॉपिक और मिलता है इसी के अंदर, यानी फिर इसे ढूंढते रहते हैं और बाद में इनका पता भी नहीं लगता टॉपिक का, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज ही सारी बात ख़त्म हो जाए। तो ठीक है ना, एक फॉर्मूला तो हम पहले भी पढ़ चुके थे, बस एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं कि हम्म क्या था, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ये अच्छे से याद रखना दोस्तों, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ठीक है। एक होता है दोस्तों, आपने कुछ ऐसी बात सुनी होगी जैसे कि त्रिभुज, ठीक है ना, त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, इस तरह से सुना होगा आपने, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पर कुछ बात पूछ ली जाए तो क्या रहेगा, अब सिचुएशन को समझते देखिए।
यहाँ पर एक सिचुएशन है, ये ये क्या है, एक चतुर्भुज है। तो ये कोण कहाँ पर है, कहो आप कहोगे सर ये इसके अंदर है, तो अंदर बना हुआ कोण है, तो इसे बोल दोगे आप आंतरिक कोण। क्या बोल दोगे आप इसे, आंतरिक कोण। कि अगर ये इस कोण की बात आप करते हो तो ये आंतरिक कोण है, ठीक है। ये हो गया आंतरिक कोण, ठीक है। अब इसके बाद अगर मैं पूछ लूँ कि यहाँ पे बताइए कितना कोण बना हुआ है बाहर, तो अब आप कहोगे सर ये इसके अंदर तो है नहीं, तो इसे कैसे बोलोगे? तो ये जो बाहर वाला कोण है ये बोला जाता है आपका बाह्य कोण। कौन सा? बाह्य कोण बोला जाता है। जो बाहर वाला कोण रहेगा ये क्या कहलाएगा, बाह्य कोण। मेरे ख्याल से ये बात आपको समझ आई होगी, ठीक है ना। ये था आपका आंतरिक कोण, ये था बाह्य कोण, तो आप समझ चुके होंगे, ठीक है। तो ठीक है ना, चलिए फिर और बढ़ते हैं थोड़ा। अब बाह्य कोण सिर्फ इसमें ही नहीं, अगर ये त्रिभुज की शेप आपको दी गई तो ये बनाया गया त्रिभुज की शेप, अगर ये एंगल आपका थर्टी है तो ये बाहर का जो एंगल बनने वाला है, ठीक है ना, जो बाहर वाला एंगल बनने वाला है ये आपका जितना भी रहे चाहे वन फिफ्टी, ठीक है ना, तो ये क्या रहेगा, ये बनेगा आपका, यानी ये तो आंतरिक कोण कहलाएगा ये वाली, और ये होगा बाह्य कोण, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से इसे क्या बोल दोगे आप, आंतरिक, और इसे क्या बोल दोगे, बाह्य कोण, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से ये बात आपको पता लगा होगा, ठीक है। अब जब आपने सुन लिया कि एक तो आपके पास चतुर्भुज है, इसके हाफ कर दोगे तो ये क्या हुआ, ये त्रिभुज है, ठीक है ना। इसी तरह से पंचभुज बना सीख चुके थे आप, तो पंचभुज सीख चुके थे, उसी के हिसाब से षष्ठभुज सीख चुके थे, ठीक है। तो अब इसके बाद और कैसे पता करोगे, और अगर बात पूछ ली जाए तो इसकी भुजाई कितनी होगी, ठीक है, या फिर भुज पूछ लिया जाए यहीं पे ही कि इसके अंत कोणों का योग कितना होगा, बाह्य कोणों का योग कितना होगा, ठीक है ना। यानी क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, अंत कोणों का योग, या फिर या फिर बाह्य कोणों का योग, ठीक है ना। क्या अंतःकोणों का योग या फिर बाह्य कोणों का योग, तो ये रहेगा। मेरे ख्याल से अब बात आप समझ भी रहे होंगे। तो अब किस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं उस बारे में हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो या फिर बहिष्कोण भी बोल दिया जाता है। बहिष मतलब बाहर की साइड का, जैसे बाह्य कोण है ना, उसे ही आप बहिष्कोण बोल दोगे। तो एक फॉर्मूला आपको अच्छे से याद रखना होगा, ठीक है ना। क्या रहेगा इसे अच्छे से नोट कर लेना दोस्तों आपको कहीं पर। बहुभुज यानी चाहे त्रिभुज हो, चतुर्भुज हो, कोई सा भी भुज हो, के सभी कोणों का योग, ठीक है। क्या फॉर्मूला रहा करेगा यहाँ पर देखिए, याद रखना आपको n minus two into one eighty. क्या रहेगा, n minus two into one eighty. और n क्या है यहाँ पर, n है बहुभुज की भुजा या भुजा, भुजाओं की संख्या है n। हम्म, क्या है, भुजाओं की संख्या है n। तो यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम है तो ठीक है। अब अगर यहाँ पर इस तरह से ये कुछ छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट थे जो हमने पढ़े दोस्तों, इन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद हम यहाँ पर अपनी छोटी जो एक्सरसाइज होगी उसके बारे में काम करेंगे। और मेरे ख्याल से जो सारी बात थी आपको अभी तक समझ भी आई होगी, ठीक है ना। और अगर चाहिए तो मैं इनमें से कुछ को कन्वर्ट कर सकता हूँ थोड़ा, ठीक है ना। और थोड़ी और बात कर लेते हैं इसी के बारे में, बहुभुज के बारे में। देखिए एक क्वेश्चन देता हूँ मैं आपको, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से सुनना है होगा आपको, है ना। तो एक ही बात में आपको समझ जाएगा चाहे कोई सा भी हो। अब देखिए त्रिभुज के, पहली हेडिंग लिख दी आपने त्रिभुज, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा, ठीक है ना। त्रिभुज के, अच्छा आगे से याद रखना बस, तीनों कोणों का योग, तो कितना है त्रिभुज, त्रिभुज में भुजा कितनी होती है तीन, तो n बराबर तीन। और फॉर्मूला क्या बताया था आपको, n minus two into one eighty, ये बताया था ना। तो अच्छा, तो जाहिर सी बात है n की वैल्यू तीन रख दीजिए, दो घटा दीजिए, वन एट्टी की मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये मिला एक सौ अस्सी। तो इस तरीके से निकला त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, समझे ना। तो अगर त्रिभुज के तीनों कोणों का योग पता है तो चतुर्भुज के बता ही दीजिए। ये लीजिए चतुर्भुज भी चेक कर लेते हैं यहीं पे ही। तो यहाँ से आज आपको पता लगा होगा दोस्तों त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी ही क्यों होता है, ठीक है ना। तो ये आज, आज तक आपको मेरे ख्याल से नहीं पता होगा। चतुर्भुज की बात की जाए तो चतुर्भुज में होता क्या है, यहाँ पर होगा n माइनस के टू इंटू वन एट्टी। और चतुर्भुज की खास बात होती है उसके अंदर भुजा होती है चार, तो चार माइनस दो गुना एक सौ अस्सी ये रहा, यहाँ पर कितना रहा दो गुना एक सौ अस्सी, तो ये कितना मिला, ये मिला आपको तीन सौ साठ। तो चतुर्भुज के तीनों कोणों का योग कितना मिला, तीन सौ साठ। अगर आपको पूछ लिया जाए कि पंचभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा, क्या <coughs> पंचभुज, पंचभुज के तीनों कोणों का योग, तो पंचभुज के लिए भी n की वैल्यू कितनी रहेगी, n की वैल्यू पाँच, और फॉर्मूला हमारा होता है n minus two into one eighty, value रख दीजिए। तो यहाँ पे पाँच माइनस के दो गुना वन एट्टी, ठीक है ना। तो यहाँ पर मिला तीन गुना वन एट्टी, तो ये मिला कितना, अट्ठारह तिया चौवन पाँच सौ चालीस, ठीक है, अट्ठारह तिया चौवन पाँच सौ चालीस। इसके बाद, ठीक है ना, इसके बाद अगर षष्ठभुज पूछ लिया जाए, क्या पूछ लिया जाए, षष्ठभुज, तो ये हो गया षष्ठभुज। षष्ठभुज की बात होगी n इक्वल टू कितना होगा, सिक्स यहाँ पे, ठीक है ना, n इक्वल टू सिक्स रहेगा। और फॉर्मूला क्या रहेगा, n minus two into one eighty, n की वैल्यू सिक्स रख दीजिए, six minus two into one eighty, और यहाँ पर हो, हो चुका कितना, ध्यान दीजिए यहाँ पर मिल जाएगा आपको, हम्म, ये कितना मिला, ये मिला आपको कितना, four, four into one eighty, अट्ठारह चौक बहत्तर, तो ये रहेगा षष्ठभुज के अंतःकोणों का योग। तो जाहिर सी बात है इससे पता हमें ये लगा, चाहे षष्ठभुज हो चाहे त्रिभुज हो, कोई सा भी भुज हो, उस सब के अंतःकोणों का योग निकाल सकते हैं। अच्छा दोस्तों, यहीं से भुजा भी निकाली जा सकती है, ठीक है ना। तो क्या एक कभी-कभी क्वेश्चन बनेगा, भुजाओं की संख्या कितनी होगी, क्या बनेगा यहाँ पर, भुजाओं की संख्या। अगर भुजाओं की संख्या आपको बनानी होगी तो जाहिर सी बात है उससे भी समझना होगा।
ठीक है ना। तो ये इसी फॉर्मूले के ज़रिए हम भुजाओं की संख्या भी निकाल सकते हैं। तो खैर दोस्तों, आज की जो ये क्लास थोड़ी सी अटपटी लगी होगी, त्रिकोणमिति की जगह आपने पढ़ा ये, तो आप सोच रहे हैं सर ये हुआ क्या, तो थोड़ा सा कुछ समझना था दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी बात है, ठीक है ना। तो अगर बात यह है इन, इस चीज़ को आप आज नहीं समझते तो आपको प्रॉब्लम होगी, ये बहुत ज़्यादा बेसिक है, ठीक है ना, और होना भी चाहिए, क्योंकि अगर ये तैयार नहीं है तो फिर आपका मैथमेटिक्स किसी काम का नहीं है, क्योंकि कैलकुलेशन नहीं होगी, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों एक आवश्यक सूचना और थी। आवश्यक सूचना ये थी कि अगर कुछ दोस्त हमारे जो करंट अफेयर्स की समस्या से परेशान हैं तो मैं अब निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि दोस्तों हमारे इसी चैनल पर आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड करा दी जाती है, और वो भी पर डे। पर डे होता है तो कोई सर किस टाइम होती है, और ये है दो भाषाओं में आपकी करंट अफेयर्स, ठीक है। तो पहली जो करंट अफेयर्स की क्लास है वो हिंदी में है, तो वो चार ए एम मॉर्निंग में स्टार्ट हो जाती है दोस्तों, और दूसरी है आपकी ये फाइव ए एम मॉर्निंग में स्टार्ट हो जाती है, ठीक है ना। जो हमारी करंट अफेयर्स की क्लास है इस तरीके से हो जाती है। तो ठीक यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। इसके बाद दोस्तों ये करंट अफेयर्स की आपकी इतनी अच्छी यानी क्यों बनाई इस तरीके से हमने ये शॉर्ट वीडियो, ये शॉर्ट वीडियो दोस्तों इसलिए बनाई कि जिससे आपका समय बच सके। ज़्यादातर हमारे स्टूडेंट दोस्त जो हैं परेशान रहते थे, सर टाइम नहीं बचता, टाइम कैसे बचाया जाए, समय कैसे मिले। तो दोस्तों इसलिए हमने ये शॉर्ट वीडियो, बस आपको देखने करना क्या है, एक मिनट देनी है आपको हमें, सिर्फ ओनली वन मिनट, और आपका करंट अफेयर तैयार, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर आप यानी फेसबुक यानी इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम फॉर यूज करते हो तो आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी रही आज की क्लास? आज की बहुत ज़्यादा बेसिक थी और इसके लिए और ज़्यादा दो तीन क्लास और बनेंगी इसकी, चार क्लास में भी चैप्टर की। तो जो भी आपकी क्लास है, सुझाव जो भी है, आप अपनी सुझाव ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। और हमें अच्छा लगता है दोस्तों आपके सुझाव, क्योंकि हमें खुद को जानने और समझने का मौका मिलता है इसी तरीके से कि क्या किया जाना चाहिए और कैसे होना चाहिए। ये बस आप ही की देन है दोस्तों, जिससे हम सीखते हैं कि इतना कुछ होना चाहिए। और दूसरा यही कहने का मतलब है कि फीडबैक जितना अच्छा रहेगा उसी के अकॉर्डिंग जो इनपुट या आउटपुट भी, भी इतना ही अच्छा होगा। तो ठीक है, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी, ठीक है ना। अगर दोस्तों कोई भी आपका फ्रेंड जिसे भी त्रिकोणमिति से आपका डर लगता है तो उस उसे ज़रूर बोलिएगा कि हमारे यहाँ आकर एक बार त्रिकोणमिति क्लास ज़रूर ले, ठीक है ना। तो इसी के साथ दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूं आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.